ही बात बताई आपने।
चलिए और सीधी तस्वीरें इस वक्त आपको दिखा रहे हैं। Uae से ये तस्वीरें हैं।
abu dhabi में बने baps Hindu Mandir के लोकार्पण समारोह का जीवंत प्रसारण देख रहे सभी भक्तों, दर्शकों की ओर से अब माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का स्वागत सत्कार होने जा रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Uae की राजधानी abu dhabi में Uae के पहले Hindu Mandir का उद्घाटन करने वाले हैं और Uae के सबसे बड़े और पहले Hindu Mandir का उद्घाटन, उसके पहले प्राण प्रतिष्ठा की गई है और कुछ ही देर में प्रधानमंत्री यहां पर पहुंचने वाले हैं, पहुंच चुके हैं।
यह समारोह
देखिए सुरक्षा घेरा यहां पर तैयार हो चुका है और खूबसूरती से इसे सजाया गया है।
सिर्फ स्थानीय या प्रांतीय नहीं रहा है, किंतु वैश्विक हो चुका है, क्योंकि इस समारोह में सम्मिलित होने के लिए सौ से अधिक संत और हजारों भक्त विश्व भर में से आए हैं।
5000 से अधिक लोग इस वक्त यहां पर मौजूद हैं जो इसके साक्षी बन रहे हैं और प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं, अभिवादन यहां पर स्वीकार करते हुए नजर आ रहे हैं। और baps के जो स्वामी जी हैं उनसे वे उनका स्वागत करने के लिए, अभिनंदन करने के लिए वे यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। abu dhabi में नमो नारायण जो है वो देखने को मिल रहा है, क्योंकि अयोध्या से लेकर abu dhabi तक जय श्री राम जो है वो गूंज रहा है।
माननीय प्रधानमंत्री श्री बड़े ही हर्षोल्लास से baps के संतों को मिल रहे हैं और स्वागत सत्कार का स्वीकार कर रहे हैं।
उद्घाटन से पहले प्राण प्रतिष्ठा भी की गई और देखिए कितनी
पूज्य ब्रह्मलीन हरिदास स्वामी और पूज्य आनंद स्वरूपदास स्वामी जी माननीय प्रधानमंत्री श्री का हाथ से स्वागत कर रहे हैं।
गर्मजोशी से आ, गले भी लगाया, स्नेह भी यहां पर देखने को मिला और प्रधानमंत्री का यहां पर स्वागत अब किया जा रहा, उद्घाटन प्रधानमंत्री करने वाले हैं और ये अपने आप में ऐतिहासिक क्षण है। इसके पहले ये ऐसा हुआ कभी नहीं जो कि आज होने जा रहा है। और सनातन का संदेश abu dhabi से पूरे विश्व में, क्योंकि भारत तो हमेशा से ये कहता आया है वसुधैव कुटुंबकम, और यही संदेश जो है इस पूरी धरा पर Uae से पहुंचाया जा रहा है।
मंदिर के इस प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव का नामाभिधान फेस्टिवल ऑफ हार्मनी यानी कि संवादिता का महोत्सव कहा गया है, उसको सार्थक करे ऐसा एक निदर्शन अभी हम यहाँ देख रहे हैं।
ये केवल एक मंदिर नहीं है, बल्कि ये सनातन का संदेश देने वाली एक ऐतिहासिक घटना है।
भारत के विभिन्न राज्यों के परंपरागत परिवेश में सज्ज प्रजावर्ग माननीय प्रधानमंत्री श्री का स्वागत कर रहा है।
बस कुछ ही देर में मंदिर का उद्घाटन प्रधानमंत्री के द्वारा यहां पर किया जाना है। इस्लामिक देश है और यहां पर पहला Hindu Mandir baps के द्वारा स्वामी नारायण मंदिर की यहां पर जो आ, मंदिर जो तैयार किया गया है उसका उद्घाटन प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाना है।
दक्षिण भारत का प्रतिनिधित्व करता हुआ तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश का प्रजावर्ग यहाँ उपस्थित है।
स्वामी नारायण Hindu Mandir का उद्घाटन समारोह और ये सीधी तस्वीर सबसे पहले News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ पर आपको बता दें कि ये 27 एकड़ में फैला हुआ ये मंदिर है और उन्नीस सौ छियानवे में ये विचार आया कि यहाँ पर मंदिर हमें बनवाना है और इसके बाद प्रयास लगातार होते रहे।
तो यहाँ उत्तर भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए पंजाब, राजस्थान आदि राज्यों के परंपरागत परिवेश में सज्ज जन यहाँ उपस्थित है। पश्चिम भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए यहाँ गुजरात और महाराष्ट्र के परंपरागत परिवेश में सज्ज दर्शक समुदाय प्रधानमंत्री श्री का स्वागत कर रहा है।
और फिर आपको बता दें कि Uae के जो शेख हैं उन्होंने भी आ, आ, इस मंदिर के लिए ज़मीन जो है वो आ, दी है और abu dhabi से ये लाइव तस्वीर आपको दिखा रहे हैं।
तो पूर्व भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए उड़ीसा और पश्चिम बंगाल का परंपरागत परिवेश में सज्ज प्रजावर्ग माननीय प्रधानमंत्री श्री का स्वागत कर रहा है।
5000 लोग भारतीय जो हैं वहां रहने वाले वे इस पल के, ऐतिहासिक पल के गवाह बनने के लिए यहाँ पर पहुंचे हैं और भारत से भी कई लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं।
चित्र।
पट पर भी तीन राज्यों की भाषा में लिखा गया स्वागतम शब्द दृष्टिगोचर होता है।
आपको बता दें कि शंकर महादेवन जो हैं वो भी इस पल के साक्षी बनने के लिए यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, क्योंकि उन्होंने भी कहा कि ये ऐतिहासिक क्षण है और इस ऐतिहासिक पल का गवाह हर कौन नहीं बनना चाहेगा।
भारत की यही विशेषता है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, विविधता में एकता, भारत की यह पहचान का एक हृदयंगम दृश्य यहाँ आप देख रहे हैं।
हर हिंदू जो है वो अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है, भारतीय अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है, क्योंकि हम सनातन का संदेश देते हैं, हम वसुधैव कुटुंबकम का संदेश देते हैं पूरी दुनिया को, पूरे विश्व को। तो इस्लामिक देश है लेकिन मंदिर से सनातन का संदेश यहां से दिया जा रहा है। और नमो नारायण, abu dhabi में नमो नारायण का नारा जो है, जयकारा जो है वो गूंज रहा है।
में माननीय श्री सभी का अभिवादन स्वीकार रहे हैं।
प्रधानमंत्री इस वक्त यहाँ जितने भी तमाम लोग जो पहुंचे हुए हैं उनका सभी का अभिनंदन करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं।
वे भी आज मंदिर के दर्शन करके अपने मन को शांत करते हैं।
कल भी जब अहलन मोदी कार्यक्रम हुआ तब भी प्रधानमंत्री ने अपना संबोधन दिया था और बताया था कि भारत किन मामलों में नंबर वन है, भारत जो है वो किस तरीके से पूरे विश्व में अपना अपने अपने एक अलग पहचान बना रहा है, अपना एक अलग अलग मुकाम बना रहा है।
और अब माननीय प्रधानमंत्री श्री मोदी जी स्वागत कक्ष से मंदिर परिसर में प्रवेश कर रहे हैं।
और उन्होंने ये वादा भी किया कि तीसरा टर्म जो होगा उसमें हिंदुस्तान को, भारत को तीसरी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने का उन्होंने प्रण लिया है, लक्ष्य रखा है और उसे वे बनाने का काम करेंगे। गारंटी उन्होंने दी। और uae के इस वक्त सबसे बड़े Hindu Mandir का उद्घाटन जो होने जा रहा है उसकी तस्वीर आपको दिखा रही हैं। भव्य मंदिर है, दिव्य तरीके से इसे तैयार किया गया है।
स्वागत कक्ष में माननीय प्रधानमंत्री श्री का अभिवादन बीएपीएस संस्था के वरिष्ठ संतों से हो रहा है।
और गुजरात में यहाँ पर ये जो मंदिर आप देख रहे हैं, इसका स्ट्रक्चर जो देख रहे हैं, इसमें बड़ी सबसे बड़ी बात तो यह है कि वहाँ।
संत समुदाय बीएपीएस की सेवा लक्षी प्रवृत्तियों में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। संतगण के साथ बीएपीएस के।
साथ ही साथ इस मंदिर के बारे में जो जानकारी साझा की गई है, सात गर्भगृह में सात अलग अलग तरह की मूर्तियां स्थापित की गई हैं मनदीप। इसमें भगवान जगन्नाथ, बलदेव और सुभद्रा की मूर्ति है। इसके अलावा भगवान राधा कृष्ण की मूर्ति है। पूरा शिव परिवार एक गर्भगृह गर्भगृह के नीचे है। स्वामी नारायण स्वामी जी की मूर्ति भी एक गर्भगृह के नीचे है। तिरुपति बालाजी और माँ पद्मा जी की मूर्ति गर्भगृह के नीचे है। भगवान अयप्पा की मूर्ति गर्भगृह के नीचे है। सातवें गर्भगृह की बात करें, शिखर की बात करें तो उसके नीचे राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान जी की प्रतिमा है। तो सात शिखर हैं और सातों शिखर के नीचे अलग अलग मूर्तियां फिलहाल यहाँ पर स्थापित की गई हैं, जिनकी आज प्राण प्रतिष्ठा हुई है। सुबह पूजा की तस्वीरें हमने देखी है और थोड़ी देर बाद औपचारिक तौर पर मंदिर का उद्घाटन भी हो जाएगा प्रधानमंत्री मोदी के हाथों।
तो 27 एकड़ में ये मंदिर जो है ये फैला हुआ है और उन्नीस सौ सत्तानवे में abu dhabi में मंदिर का सपना देखा गया था। baps से जुड़े भक्त पहले से ही एक छोटे से भवन में मूर्तियां रखकर यहाँ पर भगवान की सेवा किया करते थे और तब यहाँ की रेत पर बैठकर प्रमुख स्वामी जो महाराज हैं उन्होंने संकल्प लिया था कि यहाँ पर भी मंदिर बनाना है और तब से ही इसके प्रयास जो हैं वो शुरू कर दिए गए थे। यहाँ की मूर्तियाँ जो हैं वो कितनी खूबसूरत हैं, इन तस्वीरों को देखकर तो आप अंदाज़ा लगा ही पाए होंगे, लेकिन इन मूर्तियों को तैयार जो किया गया है वो तैयार किया गया है गुजरात के गुजरात के एक शहर में, जहां पर baps जो है स्वामीनारायण मंदिर की ये जो संस्था है, इसी संस्था के द्वारा ही ये मंदिर जो है।
इसमें हर भारतीय को गर्व है, हर प्रवासी भारतीय को गर्व है, हम सभी को इस बात का गर्व है कि अभी आप देखिए महीने भर पहले ही तो अयोध्या में दिव्य और भव्य मंदिर का निर्माण हुआ और एक महीने के भीतर अगर हमें एक बार फिर से गौरव करने का मौका मिल रहा है तो हम सभी के लिए सौभाग्य की बात है। और यहाँ रहने वाले लोगों ने तो आ, सोचा भी नहीं था कि यहाँ पर एक मंदिर का निर्माण होगा, एक मुस्लिम देश में एक मंदिर का निर्माण होगा, इतना दिव्य और भव्य निर्माण होगा, लेकिन ये सब कुछ साकार हो पाया। जैसा कि मैं बार बार बता रहा हूँ कि उन्नीस सौ सत्तानवे में स्वामी जी जब बहरीन आए थे, वहाँ पर पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन हो रहा था। उस दौरान ही स्वामी जी के मन में आया था कि यहाँ पर भी एक मंदिर का निर्माण होना चाहिए abu dhabi में, और तभी से वो प्रयास शुरू किया गया। लेकिन तीस बरस लग गए उस प्रयास को परिणाम तक पहुँचने में, और आखिरकार वो प्रयास परिणाम तक पहुँच पाया प्रधानमंत्री मोदी के प्रयासों से। दो हज़ार पंद्रह में जब वो पहली बार uae की यात्रा पर आते हैं, यहाँ पर क्राउन प्रिंस से मुलाकात करते हैं, राष्ट्रपति से मुलाकात करते हैं, और उसी दौरान मंदिर निर्माण की बात आगे बढ़ती है और यह तय होता है कि हाँ, uae की सरकार baps ट्रस्ट को यहाँ पर ज़मीन अलॉट करेगी जहाँ पर मंदिर का निर्माण किया जाएगा। और फिर दो हज़ार उन्नीस में मंदिर का शिलान्यास होता है प्रधानमंत्री मोदी के हाथों, और आज आप देखिए उन्हीं के हाथों मंदिर का उद्घाटन हो रहा है। आ, कहानी वही दोहराई जा रही है मनदीप, अयोध्या में जो कहानी आ, लिखी लिखी गई थी वही कहानी यहाँ पर भी दोहराई जा रही है। हमने देखा था वहाँ पर भी प्रधानमंत्री मोदी ने दो हज़ार बीस में राम मंदिर का शिलान्यास किया था और फिर उसके बाद दो हज़ार बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को उन्होंने राम मंदिर का उद्घाटन किया और यहाँ पर भी उनके हाथों शिलान्यास और मंदिर का उद्घाटन। तो जाहिर सी बात है कि न सिर्फ तमाम भारतीयों के लिए गर्व की बात है, बल्कि खुद प्रधानमंत्री मोदी के लिए, जो कि सनातन की धर्म ध्वजा अपने हाथों में लेकर आगे बढ़ रहे हैं और सनातन संस्कृति के पुनर्जागरण के प्रयास में वो अपना योगदान दे रहे हैं।
देर में पीएम मोदी उद्घाटन करने वाले हैं और ये सीधी तस्वीरें आपको यहाँ पर हम दिखा रहे हैं। दिव्य और भव्य मंदिर यहाँ पर तैयार किया गया। पाँच साल में इसका निर्माण पूरा किया गया। सात सौ करोड़ की इसकी लागत है। सत्ताईस एकड़ में ये मंदिर फैला हुआ है। सुबह प्राण प्रतिष्ठा की गई। पहला Hindu Mandir uae में पहला विशाल Hindu Mandir ये तैयार हुआ है और भारतीय जो हैं यहाँ के आ,
मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की वही प्रक्रिया होती है, एक शुभ मुहूर्त निकाला जाता है और उस शुभ मुहूर्त में ही वहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा होती है, प्रतिमा में प्राण डाले जाते हैं और वही प्रक्रिया यहाँ पर भी अपनाई जाएगी। आ, सुबह जब हमने तस्वीरें देखी थी तो विधिवत यहाँ पर पूजा अर्चना की गई, प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम यहाँ पर संपन्न हुआ, जितनी भी मूर्तियाँ यहाँ पर स्थापित की गई हैं सभी की पूजा अर्चना की गई है, लेकिन मंदिर का औपचारिक उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी के हाथों ही होना है। तो आज सुबह से यहाँ पर कार्यक्रम आगे बढ़ रहा है।
तय कार्यक्रम के मुताबिक ही प्रधानमंत्री मोदी यहाँ पर पहुँचने वाले हैं और उसके बाद जब वो मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करेंगे वो तस्वीर भी सामने आएगी। जब यहाँ पर मंदिर में स्थापित मूर्तियों को देखेंगे, उनको निहारेंगे, उनके जो मनोभाव होंगे वो उनके चेहरे पर हमको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ पूजा पाठ करेंगे, आरती करेंगे और उसके बाद स्वामी जी के साथ भी यहाँ पर वो बातचीत करते हुए नजर आएंगे। फिर लोगों के बीच जाएंगे, वहाँ पर उनसे भी बातचीत करेंगे। इस मंदिर के बारे में जो और बातें साझा की गई हैं अमनदीप, वो हम बता देते हैं BAPS ट्रस्ट की तरफ से कि भगवान जगन्नाथ, बलदेव और सुभद्रा की प्रतिमाएं नीम की लकड़ी की हैं, जो कि ओडिशा के पुरी में वहां के पुजारियों की देखरेख में बनाई गई हैं। इसके अलावा तिरुपति बालाजी और माँ भद्रा, माँ पद्मा की जो मूर्ति है वो आंध्र प्रदेश में रामानुजाचार्य संप्रदाय के लोगों ने बनवाई है। भगवान अयप्पा की मूर्ति केरल में बनवाई गई है। बाकी मूर्तियां जयपुर में तैयार की गई हैं। इन मूर्तियों के लिए विशेष पोशाकें भी बनवाई गई हैं जिनमें कई रत्न, मोती और हीरे जड़े गए हैं। जैसा हमने अयोध्या में देखा कि प्रभु राम को जब आ, उनकी प्राण प्रतिष्ठा हुई, उसके बाद जब उनकी पहली तस्वीर सामने आई तो मनमोहक उन्होंने उस वक्त वस्त्र धारण कर रखा था। उनके माथे पर जो कुपुट, जो मुकुट था उसमें जो रत्न जड़े हुए थे वो सभी हम सभी के मन को आकर्षित कर रहे थे। तो जाहिर सी बात है कि कुछ वैसी तैयारियां यहाँ पर भी BAPS ट्रस्ट की तरफ से की गई हैं। अब वो तस्वीरें सामने आएंगी, उसके बाद ही अलौकिक छटा हम सबको देखने को मिलेगी। इसके अलावा इस मंदिर की बात करें अगर अमनदीप, तो अरब देशों के चिन्ह भी इस मंदिर पर हमें देखने को मिलेंगे। चूँकि uae सात अमीरातों के संघ से मिलकर बना है, इसी वजह से सात शिखर इस मंदिर में बनाए गए हैं और सात भारतीय देवी देवता उन शिखर के नीचे जो गर्भगृह है उनमें उनको विराजमान किया गया है। हर देवी देवता के मंदिर के बाहर उनसे संबंधित लीलाएं पत्थरों पर मूर्तियों से उकेरी गई हैं। अमनदीप, अगर आप कभी दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर गई होंगी तो आपने देखा होगा वहां पर भी पत्थरों पर वो मूर्तियां उकेरी गई हैं। कुछ उसी प्रकार की कलाकृति यहाँ पर भी पत्थरों पर उकेरी गई है। राम मंदिर में भी हमने देखा, इसके अलावा सोमनाथ मंदिर में हमने देखा है कि किस तरीके से पत्थरों पर मूर्तियों को उकेरा गया है। कुछ वैसी तस्वीर हमें यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। भारतीय परंपरा के जानवर गाय, हाथी, मोर के साथ अरब देश के ऊंट, इसके अलावा रेगिस्तानी बकरी, बाज, फलों में अनानास और खजूर को भी दीवारों पर उकेरा गया है। मतलब कलाकृति के जरिए, नक्काशी के जरिए इस मंदिर को दिव्यता और भव्यता प्रदान की गई है, जिसकी तस्वीरें इस वक्त News18 के स्क्रीन पर तमाम दर्शक देख भी पा रहे होंगे। और उसके बाद पीएम मोदी जब मंदिर का उद्घाटन कर देंगे, हम सभी लोग मंदिर के भीतर जा पाएंगे मनदीप, तो हम लाइव तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखाएंगे, मंदिर की दिव्यता और भव्यता को दिखाएंगे, जैसा हमने अयोध्या में किया था। वहां पर भी जब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो गई, उसके बाद मंदिर मंदिर की और गर्भगृह की तस्वीरें हमने दिखाई थी। आज भी हमारी कोशिश होगी कि News18 के दर्शकों से एक भी तस्वीर BAPS स्वामीनारायण मंदिर की छूटने ना पाए।
हमारे सहयोगी अमित जो लगातार आपको पल पल का अपडेट दे रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री वहां पर पहुंच चुके हैं। एक तरफ तस्वीरें आप लगातार देख रहे हैं, दूसरी तरफ हमारे सहयोगी हर एक डिटेल इस मंदिर की साझा करते हुए क्यों ये महत्ता रखता है uae के लिए, abu dhabi के लिए, ना सिर्फ इस ओर ध्यान बल्कि भारत के लिए कितनी गौरव भरी बात है कि यहाँ पर Hindu Mandir का उद्घाटन और मुख्य अतिथि के तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बुलाया गया है। 27 एकड़ में फैला पहला Hindu Mandir abu dhabi की इस धरती पर उद्घाटन करने पहुंच चुके हैं प्रधानमंत्री। सुबह ही प्राण प्रतिष्ठा, शाम की ये तस्वीरें।
सिद्धि में तब्दील होता है तो मनोभाव और चेहरे के भाव कुछ ऐसे ही होते हैं जैसा इस वक्त पीएम मोदी के चेहरे पर देखने को मिल रहा है या साधु संतों के चेहरे पर देखने को मिल रहा है। एक संकल्प लिया गया था और वो संकल्प सिद्धि में तब्दील हुआ है, तो इस भाव का चेहरे पर आ जाना बहुत स्वाभाविक है। और पीएम मोदी सनातन धर्म को सिर्फ मानते ही नहीं है, वो धारण करते हैं। अमनदीप, हमने देखा था कि किस तरीके से अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले उन्होंने ग्यारह दिन का जो तप किया था, उस तप की तस्वीरें हमने देखी थी कि वो नारियल पानी पीते थे, नीचे कंबल बिछाकर वो लेटा करते थे। तो इस वजह से कहा जाता है कि वो सनातन को धारण करते हैं तो उनके चेहरे पर वो भाव हमें देखने को मिलते हैं। जब आप किसी चीज़ को पूरे मन से मानते हैं और वो आपके दिल में बसता है तो आपके चेहरे के भाव कुछ ऐसे ही होते हैं। और पीएम मोदी यहाँ पर सिर्फ एक मंदिर का उद्घाटन करने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि एक जो धर्म ध्वजा लेकर वो आगे बढ़ रहे हैं उसका संदेश भी लेकर आए हैं कि भारत कैसे वसुधैव कुटुंबकम की विचारधारा के साथ आगे बढ़ रहा है, पूरी दुनिया को एक नज़र से देखता है, सर्वधर्म समभाव की नज़र से हम सभी को देखते हैं, हमारे लिए सभी धर्म एक समान होते हैं और उसका संदेश उस मंदिर के जरिए भी अमनदीप दिया गया है।
तो ये तस्वीरें abu dhabi से, हर एक क्षण बहुत महत्वपूर्ण भारतीय लिहाज से और उस लिहाज से भी कि ग्लोबली भारत की छवि क्या है। फिलहाल आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री को पुष्प अर्पित करते हुए भगवान स्वामी नारायण को नमन। आज का दिन इतिहास में लिखा जाना बहुत महत्वपूर्ण और स्वर अक्षरों से लिखा जाना बहुत महत्वपूर्ण, क्योंकि इस बात का जिक्र अमित भी कर रहे थे, वसुधैव कुटुंबकम, इस भावना को दर्शाने के लिए इससे अच्छा माध्यम शायद नहीं है पूरी दुनिया में।
चरणारविन्दयुगलं मोदी नरेन्द्रा इह यच्छत्यञ्जलिमक्षराय हरये। स्वामी प्रमुख्या।
एक समय जो असंभव सा लगता था वह मंदिर परम पूज्य प्रमुख स्वामी महाराज ने की प्रार्थना से आज साकार हो चुका है। तो यहाँ एक प्रार्थना स्थली का भी निर्माण हुआ है, जहां आकर यात्री अपनी प्रार्थना रख सकता है। जो कार्य हमें हमारे जीवन में असंभव सा लगता है उसको सिद्ध करने की प्रार्थना यहाँ करने से वो कार्य हम जीवन में सिद्ध कर सकेंगे। ऐसी भावना से यह प्रार्थना स्थल का निर्माण हुआ है। वहां प्रधानमंत्री श्री भी अपनी प्रार्थना रखेंगे।
मोदी इसी रास्ते से आएंगे। चूंकि एसपीजी की मूवमेंट यहाँ पर बढ़ गई है, इसका मतलब ये है कि किसी भी वक्त अमनदीप वो इस फ्रेम में नजर आएंगे। पीएम मोदी यहाँ पर पहुंचेंगे, वहां पर जो इस वक्त पूजा पद्धति आगे बढ़ रही है उसको संपन्न करने के बाद पीएम मोदी यहाँ से आएंगे और उसके बाद जब वो इस रास्ते से होते हुए मंदिर के गर्भगृह में पहुंचेंगे, उसके बाद वहां पर पूजा विधि शुरू होगी।
तो कुछ ही पल बाद प्रधानमंत्री मोदी मंदिर का उद्घाटन करने पहुंचने वाले हैं। पहले उन्होंने पूजा की। 700 करोड़ रुपए की लागत से 27 एकड़ में ये विशालकाय भव्य मंदिर।
The Prime Minister is now walking towards a special and creative immersive experience which will showcase the construction of the mandir and the message of harmony that it is bringing to communities, countries, and the world. This has been created by a global team of animators, sound engineers, and graphic designers under the guidance of a creative director and will be open to all visitors starting from today. Within the immersive experience, visitors will step into a 12-minute audio-visual journey. There are 24 projectors which envelope all four walls and even the floor, creating a 360-degree canvas that immerses you directly into the heart.
अनुभव कर रहा हूँ, कल से मैं ऐसा ही अनुभव कर रहा हूँ कि मैं भारत में मौजूद हूँ। चाहे ऐलान मोदी कार्यक्रम की बात करें, वहाँ पर हमें भारत के हर हिस्से की संस्कृति की झलक देखने को मिली थी और यहाँ पे अभी हमें झलक देखने को मिल रही है। कई सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होने हैं अमनदीप, अभी वो तस्वीरें आएंगी तो आप देख पाएंगे कि देश के अलग-अलग हिस्सों से, भारत के अलग-अलग हिस्सों से तमाम कलाकार यहाँ पर आए हैं। बल्कि जो लोग यहाँ पर प्रवासी भारतीय रहते हैं उनमें से भी कई कलाकार आज यहाँ पर अपनी प्रस्तुति देने वाले हैं। कई नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, वो यहाँ पर हिंदुस्तान की संस्कृति को रिप्रेजेंट करेंगे। तो कहीं से भी आपको ये नहीं लगेगा उन तस्वीरों को देखकर कि ये तस्वीरें abu dhabi से आ रही हैं, ऐसा लगेगा कि ये देश के किसी अलग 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 हिस्से से तस्वीरें सामने आ रही हैं। और वही अनुभव मैं कल से यहाँ आज तक कर पा रहा हूँ। चाहे मैं, मैंने आपको जैसा बताया कि मैं ऐलान मोदी कार्यक्रम में जब मौजूद था, वहाँ पर जो भारतीय मौजूद थे, वहाँ पर उनके जो मनोभाव थे, उनके जो विचार थे, वहाँ जो कार्यक्रम चल रहा था, वो सब इस बात का एहसास करवा रहे थे कि हम अपने देश में मौजूद हैं। और आज यहाँ baps Swaminarayan मंदिर में मौजूद रहने के दौरान भी वही एहसास मन को हो रहा है कि हम भारत के किसी मंदिर में मौजूद हैं और उसी का दर्शन कर रहे हैं। इस वक्त मेरे ठीक दाईं तरफ मैं मंदिर को देख पा रहा हूँ और मंदिर के शिखर पर जो धर्म ध्वजा लहरा रही है, वो कभी कल्पना हुआ करती थी अमनदीप, वो कल्पना साकार हो जाएगी। ये इतना आसान नहीं था और ये, ये किसी के लिए सोच पाना भी बहुत संभव नहीं था, लेकिन सब कुछ हो पाया है। और जब हुआ है तो एक भारतीय होने के नाते वो अनुभव बिल्कुल अलग है, शायद उसको शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता है, वो अनुभव जो मैं कल, कल से आज तक यहाँ पर कर रहा हूँ।
तो ये तस्वीरें, भव्यता, हर बात इस ओर इशारा करते हुए कि सौहार्द के नजरिए से बहुत महत्वपूर्ण ये पूरा कदम। आपसे कुछ ही देर बाद वर्चुअली आपको ये समझने को भी मिलेगा कि कैसे इस मंदिर का कंस्ट्रक्शन हुआ है, क्यों इसका आर्किटेक्चर इतना इंपॉर्टेंट है, क्या खास बात है इस लिहाज से भी, चूंकि पहला मंदिर इस धरा पर ये बनाया गया है।
The baps Hindu Mandir in Abu Dhabi to be an iconic and historic landmark.
कंस्ट्रक्शन की हर एक
The mandir has countless stories to tell is a task in and of itself, and its story begins with a gift of land.
चीज को समझाया जाएगा, किस प्रकार से उकेरा गया, किस प्रकार से पत्थरों पर नक्काशी हुई, अद्भुत कला जिसका उदाहरण ये मंदिर बनता है।
The story of the land in itself is incredible. Initially, His Highness the Crown Prince of Abu Dhabi allotted us 2.5 acres of land in Al Wathba on the road from Abu Dhabi to Al Ain. Then, without us even asking, they increased it to 5 acres. And suddenly we got instructions that keep everything on hold. After a few months, we suddenly were informed 13.5 acres on the arterial road of Abu Dhabi to Dubai.
When the land was first received, we had already made the original concept designs. To see if that plan would be feasible, we did a geotechnical survey. And what we found was surprising. There was a 20 meter thick stone in the middle of the plot where the mandir was expected to be built.
When we started this project, we started uh, really a surprise because before reaching the excavation level itself, we reached high rock. I feel this is the first time in the GCC. More than 15 years I am working in GCC, and first time I felt I find such a good
This is a thousands of years of culture and human creativity and human wisdom and human faith, which is encapsulated in the expression of a temple. The real change is when different cultures deal with each other more respectfully, more equally, more fairly. And for me, that is an important expression of that, what we call rebalancing. I, I would take uh, an enormous amount of, uh, you know, for me, personal fulfillment at seeing this.
It's really piece of art. And this is a place of worship where is the whole people who are in the UAE will come and pray. Opening this, uh, temple in Abu Dhabi, people coming from all around.